परमेश मनोड़ी भी हमारे स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। लगातार हम बने हुए हैं। कविताओं के जरिए भी लोकतंत्र के इस उत्सव को मनाने की कोशिश हमारी है और अपने दर्शकों का भी मनोरंजन होता रहे बीच बीच में कविताओं के माध्यम से वो भी जागरूक हों, इसके लिए परमेश मनोड़ी हमारे साथ हैं। युवा कवि हैं, युवा पत्रकार हैं। तो आ, एक बार फिर से क्योंकि परमेश मनोड़ी हम जुड़ चुके हैं अपने दर्शकों के साथ, तो हमारे दर्शकों के लिए आ, जो आप कविताएं लिख करके लाए हैं, काफ़ी अच्छा लिखते हैं, इससे पहले भी इन्होंने कविताएं सुनाई हैं, तो एक बार फिर से जो है हमारे दर्शकों के लिए आप शुरू कीजिए।
बहुत बहुत धन्यवाद। चार पंक्तियाँ सुनाता हूँ, आपके सदन में रखता हूँ।
बिल्कुल।
चुनावी वोट देने का महत्व देखिए कि वोट दो साथियों अपने कल के लिए, वोट दो साथियों अपने कल के लिए, रूठ जाए न कल अपने पल के लिए, वोट दो साथियों अपने कल के लिए, रूठ जाए न कल अपने पल के लिए।
हम्म।
अपने मुद्दों का हल राजनीति में है, अपने मुद्दों का हल राजनीति में है, इसलिए वोट दो अपने कल के लिए, वोट दो साथियों अपने कल के लिए, रूठ जाए न कल अपने पल के लिए।
क्या बात है।
और चार पंक्तियां गांव के ऐसे मुद्दे कि खुद मैं जिस गांव से आता हूं 2017 में उस गांव में पानी आया है, तो उसके लिए देखिए कि गांव सूखे नहीं, गांव सूखे नहीं अपने जल के लिए, गांव सूखे नहीं अपने जल के लिए, खेत बंजर न हो अपने हल के लिए, गांव सूखे नहीं अपने जल के लिए, खेत बंजर न हो अपने हल के लिए।
हम्म।
आपके वोट पर ही विकास है टिका, आपके वोट पर ही विकास है टिका, इसलिए वोट दो अपने कल के लिए, इसलिए वोट दो अपने कल के लिए, वोट दो साथियों, वोट दो साथियों अपने कल के लिए, रूठ जाए न कल अपने पल के लिए। और चार पंक्तियाँ बेरोजगारी से लेकर स्वरोजगार के मुद्दे देखिए, एक काम हमको मिले अपने कल के लिए, भविष्य काम हमको मिले अपने कल के लिए, घर में छाए खुशी अपने पन के लिए, काम हमको मिले अपने कल के लिए, घर में छाए खुशी अपने पन के लिए। काम के नाम पर वोट देना हमें, काम के नाम पर वोट देना हमें, कोई भटके नहीं अपने कल के लिए, कोई भटके नहीं अपने पल के लिए, वोट दो साथियों अपने कल के लिए, रूठ जाए न कल अपने पल के लिए।
क्या बात।
और चार पंक्तियां व्यंग देखना कि गांव में आए बंदर खेत हुए बर्बाद, मैं नाम नहीं लूंगा, <clears throat> कि गांव में आए बंदर खेत हुए बर्बाद, नेताजी Dehradun पहुंचे हो गए आबाद।
हम्म। क्या बात।
गांव में आए बंदर खेत हुए बर्बाद, नेताजी Dehradun पहुंचे हो गए आबाद। और पाँच पाँच साल का काम बंदर बता रहे हैं हमको, पाँच साल का काम बंदर बता रहे हैं हमको, युवा है नाराज बहुत गांव हुआ नासाद। गांव में आए बंदर खेत हुए बर्बाद, नेताजी Dehradun पहुंचे हो गए आबाद।
हो गए आबाद। और ये जो लाइनें हैं ये बिल्कुल सटीक बैठती हैं। हम अपने दर्शकों को लगातार बता भी रहे थे, परमेश मनोड़ी ने जो लाइनें हमें सुनाई हैं, एक तो वोट दो अपने कल के लिए, और जो काफ़ी खूबसूरती के साथ आपने लाइनें लिखी हैं गांव के गांव के जल के लिए, गांव के खेत के लिए, उनके हल के लिए, और वोट अपने कल के लिए दो। तो हम भी आपसे यही अपील करेंगे कि वोट अपने कल के लिए दीजिए ताकि आपका जो कल है वो सुरक्षित रहे, आपके क्षेत्र में जो है विकास हो सके। तो वो भी आ, लाइनें आप लगातार सुना रहे हैं। और ये मैं चाहूंगा एक बार फिर से ये वाला आप सुनाइए क्योंकि ये बड़ा मजेदार है। गाँव में जो बंदर है वो उन्होंने आतंक मचाया हुआ है, चारों तरफ बंदर ही बंदर नजर आते हैं। और परमेश मनोड़ी ने जिस तरीके से लाइनें लिखी कि नेता तो चले गए शहर में और गांव में क्या छूट गए बंदर, तो ये लाइनें एक बार फिर से आप सुनाइए।
कि गांव में आए बंदर खेत हुए बर्बाद, गांव में आए बंदर खेत हुए बर्बाद, नेताजी Dehradun पहुंचे हो गए आबाद। गांव में आए बंदर खेत हुए बर्बाद, नेताजी Dehradun पहुंचे हो गए आबाद। और पाँच साल का काम बंदर बता रहे हैं हमको, पाँच साल का काम बंदर बता रहे हैं हमको, युवा है नाराज बहुत गांव हुआ नाशाद। गांव में आए बंदर खेत हुए बर्बाद,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, गांव में आए बंदर और खेत हुए बर्बाद और नेताजी
और खेत हुए बर्बाद, नेताजी Dehradun पहुंचे हो गए आबाद।
हो गए आबाद। तो यही स्थिति है जी उत्तराखंड की, और यही तमाम मुद्दे हैं, चाहे वो पलायन हो, नेताजी तो चुनाव जीत करके Dehradun आ जाते हैं, गांव में बंदर घुस जाते हैं और गांव के खेत बर्बाद हो जाते हैं, नेताजी शहर आके आबाद हो जाते हैं।
बिल्कुल।
तो बहुत खूबसूरत लाइनें सुनाई है परमेश मनोड़ी ने। इसके अलावा और कुछ सुनाइए हमारे दर्शकों को आप।
अब मैं नेता की परिभाषा बताता हूँ, नेता क्या है।
हम्म, बिल्कुल,
वो जो सांसों पे पहरे लगाते हैं, वो जो सांसों पे पहरे लगाते हैं, वो तो चेहरों पे चेहरे लगाते हैं, झूठ।
क्या बात है।
वो जो सांसों पे पहरे लगाते हैं, वो तो चेहरों पे चेहरे लगाते हैं। कल मिले थे वो हमें रास्ते पर, कल मिले थे वो हमें रास्ते पर, यार वो तो आरोप भी गहरे लगाते हैं।
हम्म, <laughs>
वो जो सांसों पे पहरे लगाते हैं, वो जो सांसों पे पहरे लगाते हैं, वो तो चेहरों पे चेहरे लगाते हैं। और कल मिले थे वो हमें रास्ते पर, यार वो तो आरोप भी गहरे लगाते हैं।
बिल्कुल, तो सांसों पर पहरे लगाते हैं,
सांसों पर वो पहरे लगाते हैं, वो तो चेहरों पे चेहरे लगाते हैं, और कल मिले थे वो हमें रास्ते पर, यार वो तो आरोप भी गहरे लगाते हैं।
आरोप भी
चरित्र।
गहरे लगाते हैं। बिल्कुल, तो नेता की परिभाषा कही है परमेश मनोड़ी ने अपनी इन लाइनों के जरिए, और बिल्कुल सटीक बैठती हैं लाइनें, चाहे वो वोटिंग की अपील हो या फिर नेताओं की परिभाषा हो या फिर गांव की स्थिति हो, बंदर किस तरह से बर्बाद कर गए हैं, ये तमाम चीजें आपको सुनने को मिल रही हैं इस वक्त samvaad365 पर। परमेश मनोड़ी युवा कवि हैं, हुनरमंद हैं और दूरस्थ क्षेत्र चमोली से आते हैं, चमोली की थराली विधानसभा से, और लगातार आपको कविताएं भी सुना रहे हैं। तो आगे और सुनाइए।
एक कविता मैं हर जगह सुनाता हूँ, जहाँ जहाँ भी मैं जाता हूँ, अटल बिहारी वाजपेयी की मुझे बहुत अच्छी लगती है।
हम्म,
उन्होंने कभी राजनीति के लिए कहा था, मैं वो आपको सुना देता हूँ। वो ये है कि कि बेनकाब चेहरे हैं, बेनकाब चेहरे हैं, दाग बड़े गहरे हैं, बेनकाब चेहरे हैं, दाग बड़े गहरे हैं, टूटता तिलिस्म आज, टूटता तिलिस्म आज, सच से भय खाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, बेनकाब चेहरे हैं, दाग बड़े गहरे हैं, टूटता तिलिस्म आज, सच से भय खाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ।
बिल्कुल।
लगी कुछ ऐसी नज़र बिखरा शीशे का शहर, लगी कुछ ऐसी नज़र बिखरा शीशे सा शहर, अपनों के मेले में, अपनों के मेले में मीत नहीं पाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ। पीठ में छुरी सा चांद, पीठ में छुरी सा चांद, राहु गया रेखा फांद, मुक्ति के क्षणों में, मुक्ति के क्षणों में बार बार बंध जाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ। टूटे हुए तारों में, टूटे हुए तारों में बासंती स्वर, टूटे हुए तारों में बासंती स्वर, पत्थर की छाती में उग आया अंकुर, पत्थर की छाती पर उग आया अंकुर। प्राची के अरुणिमा, प्राची के अरुणिमा, देख देख पाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ। टूटे हुए सपनों की कौन सुने सिसकी, टूटे हुए सपनों की कौन सुने सिसकी, अंतर की चीर व्यथा पलकों पर ठिठकी, टूटे हुए सपनों की कौन सुने सुसकी, अंदर की चीर व्यथा पलकों पर ठिठकी। हार नहीं मानूंगा, हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर, काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ।
बिल्कुल, बहुत शानदार ये कविता थी अटल बिहारी वाजपेयी की। पूर्व प्रधानमंत्री रहे अटल बिहारी वाजपेयी और बहुत ही खूबसूरत ढंग से परमेश मनूड़ी ने वो कविता जो है हमारे दर्शकों को सुनाई है। तमाम तरह की अपील भी लगातार हम आपसे, यश मनूड़ी युवा कवि जो है वो लगातार बने हुए हैं, अपनी कविताएं उन्होंने सुनाई है, अटल बिहारी वाजपेयी की भी कविताएं उन्होंने सुनाई है। लगातार अपने जो दर्शक हैं उनसे अपील भी कर रहे हैं कि वोट आप लोग करें। परमेश, हम अटल बिहारी वाजपेयी की कविता पर थे, उसके बाद हमने अपने दर्शकों को तमाम अपडेट्स दिए हैं। आगे की पंक्तियां जो है आप पेश कर सकते हैं।
अब जो आठ पंक्तियां मैं सुनाऊंगा वो जीतने के बाद विधायक क्या करता है, कैसे अपने लोगों को नौकरी लगाता है, कैसे भ्रष्टाचार करता है, सुनिएगा।
बिल्कुल। हम्म। जी।
कि वे बोले ज्यादा मत बोलो चाचा अपने विधायक हैं, वे बोले ज्यादा मत बोलो चाचा अपने विधायक हैं, हर बात पे वो लड़ जाते हैं, लहजा एक अदावत है। वे बोले ज्यादा मत बोलो चाचा अपने विधायक हैं, हर बात पे वो लड़ जाते हैं, लहजा एक अदावत है। चुप रहते तो दुख सहते, चुप रहते तो दुख सहते, पर दुख को कैसे सहते। चुप रहते तो दुख सहते, चुप रहते तो दुख सहते, पर दुख को कैसे सहते। वे बोले इतिहास पढ़ो, वे बोले इतिहास पढ़ो, चाचा तो खलनायक हैं। वे बोले इतिहास पढ़ो, चाचा तो खलनायक हैं। वे बोले ज्यादा मत बोलो, वे बोले ज्यादा मत बोलो, चाचा अपने विधायक हैं। हर बात पे वो लड़ जाते हैं, लहजा एक अदावत है। और चार पंक्तियां सुनिए कि नेताजी अपने लोगों की, नेताजी अपने लोगों की नौकरी लगवाते हैं। विपक्ष का आरोप था ये कि नेताजी अपने लोगों की नौकरी लगवाते हैं, गांव के लड़के दर दर की ठोकरें ही खाते हैं।
जी।
नेताजी अपने लोगों की नौकरी लगवाते हैं, गांव के लड़के दर दर की ठोकरें ही खाते हैं। एक आंदोलन ऐसा भी हो, एक आंदोलन ऐसा भी हो, एक आंदोलन ऐसा भी हो जो पक्षपात को तोड़ दे। एक आंदोलन ऐसा भी हो, एक आंदोलन ऐसा भी हो जो पक्षपात को तोड़ दे। लेकर हाथों पर तिरंगे, लेकर हाथों पर तिरंगे गीत गुनगुनाते हैं। नेताजी अपने लोगों की नौकरी लगवाते हैं। गांव के लड़के, गांव के लड़के, गांव के लड़के दर दर की ठोकरें ही खाते हैं।
क्या बात है, नेताजी जो है जीतने के बाद अपने लोगों की नौकरी लगवाते हैं और जीतने के बाद का जो परिदृश्य रहता है वो कविता के माध्यम से परवेश मनोड़ी ने आप सभी लोगों को बताया है। और इससे पहले उन्होंने बताया था किस तरीके की समस्याएं, अ, गांव में रहती हैं, किस तरीके की समस्याएं गांव में हैं। तो, अ, लगातार क्योंकि कविताओं का दौर भी चल ही रहा है, अलग-अलग, अ, राग कहा जाए, अलग-अलग कैटेगरी की कविताएं आप लिखते हैं, और कुछ सुनाइए हमारे दर्शकों को।
चार पंक्तियां मैं ऐसी आपको सुना देता हूँ। युवाओं का नेताओं के प्रति कितना गुस्सा है, वो गुस्सा इतिहास के कुछ बातों से मैंने उठाया है कि हमारी आंख का पानी समंदर हो गया होता, हमारी आंख का पानी समंदर हो गया होता, जो दुनिया से लड़ा होता सिकंदर हो गया होता, हमारी आँख का पानी समंदर हो गया होता, जो दुनिया से लड़ा होता सिकंदर हो गया होता।
जी। हम्म।
बहुत जज्बात थे अंदर के जो उन्माद भरते थे, पागलपन, बहुत जज्बात थे अंदर के जो उन्माद भरते थे, अगर बाहर वो आते तो मैं हिटलर हो गया होता, हमारी आँख का पानी समंदर हो गया होता, जो दुनिया से लड़ा होता सिकंदर हो गया होता। पर हम युवा हैं, हमें निराश नहीं होना है और हमें इन चुनौतियों से लड़कर ये कहना है क्या कि पोरस और सिकंदर हैं, घुटने टेक नहीं सकते। पोरस और सिकंदर हैं, घुटने टेक नहीं सकते। किसी से हार जाएं हम, ये भी देख नहीं सकते। पोरस और सिकंदर, पोरस और सिकंदर का युद्ध हुआ था श्रावस्ती का झेलम नदी के किनारे, लेकिन पोर, पोरस के सामने सबसे बड़ी चुनौती थी झेलम नदी को बरसात के मौसम में कैसे पार किया जाए।
हम्म।
और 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 सिकंदर के सामने चुनौती थी कि जो आपकी झेलम की नदी थी उसको कैसे पार किया जाए, और पोरस के सामने सबसे बड़ी चुनौती थी कि सिकंदर की सेना का कैसा सामने किया जाए। तब तब वहाँ से मैंने ये पंक्तियाँ उठाई है कि पोरस और सिकंदर हैं, घुटने टेक नहीं सकते, किसी से हार जाएं हम, ये भी देख नहीं सकते। बहुत दुश्वारियां और कसम कस है जिंदगानी में, बहुत दुश्वारियां और कसम कस है जिंदगानी में। वो झेलम कह रही थी कल, वो झेलम कह रही थी कल, मुझे तुम भेद नहीं सकते। वो झेलम कह रही थी कल, मुझे तुम भेद नहीं सकते। पोरस और सिकंदर हैं, घुटने टेक नहीं सकते।
वाह, क्या बात है। तो बड़ी ही खूबसूरती के साथ परमेश मनोड़ी ने हमें ये कविताएं सुनाई हैं और बहुत ही खूबसूरती के साथ हमारे दर्शकों हमारे दर्शकों ने उन्हें सुना है। आ, हाँ, तो आज क्योंकि वैलेंटाइन डे भी है और प्रेम रस के भी कवि हैं, तो मैं चाहूँगा कि उस पर भी हमारे दर्शकों को, क्योंकि काफ़ी सारे दर्शक होंगे जो कि वैलेंटाइन डे को मनाते होंगे, तो उनके लिए भी आप कुछ पंक्तियाँ सुना दीजिए।
बहुत बहुत धन्यवाद। वैसे मैं जो शायर हूँ प्रेम का ही शायर हूँ। राजनीति तो कल आपने कह दिया, और राजनीति में मैंने कल पहली बार लिखा आपके कहने पे, वरना मैं ऐसे विषय को ऐसे विषय पे लिखता हूँ जो दस साल भी अगर मैं सुनाऊँ तो शाश्वत रहे, मुझे मेहनत ना करनी पड़ी ज़्यादा।
जी। हम्म। जी। जी।
पर आपके कहने पर कल मैंने राजनीति पे भी लिखा, मुझे पता नहीं कैसा लिखा है, लेकिन लिखने की कोशिश की है।
हम्म।
सुनिएगा, इसका तो बहुत अनुभव है, सुनिएगा।
अच्छा, इनकी जो आपकी जो आपका कहना है, आपकी जो स्पेशलिटी है वो प्रेम रस पे लिखने की है, तो हमारे काफी सारे दर्शक होंगे जो चाहते हैं सुनना, तो उनके लिए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
कि रिश्तों में गर्मियाँ जनवरी तो बनो, रिश्तों में गर्मियाँ जनवरी तो बनो, ख्वाब हो जाए सच तुम परी तो बनो, रिश्तों में गर्मियाँ, रिश्तों में गर्मियाँ जनवरी तो बनो, ख्वाब हो जाए सच तुम परी तो बनो। ये ज़माना तुम्हें जान जाएगा पर, ये ज़माना तुम्हें जान जाएगा पर, मेरे सपनों की तुम फरवरी तो बनो, मेरे सपनों की तुम फरवरी तो बनो।
वाह!
और प्रेम में हालात क्या होते हैं सुनिएगा कि बिखरे बिखरे से सामान से हो गए, बिखरे बिखरे से सामान से हो गए, प्यार में हम तो सलमान से हो गए, बिखरे बिखरे से सामान से हो गए, प्यार में हम तो सलमान से हो गए, बिखरे बिखरे से सामान से हो गए, प्यार में हम तो सलमान से हो गए।
हुँ। <laughs>
उसने नजरों से फेंका जो परमाणु बम, उसने नजरों से फेंका जो परमाणु बम, तब से हालात जापान से हो गए, तब से हालात जापान से हो गए, बिखरे बिखरे से सामान से हो गए।
वाह!
और चार पंक्तियाँ देखिए, देव आपको देवप्रयाग की यात्रा कराता हूँ, सुनिए प्रेम के जरिए कि दि, दिल में आकर जरा, दिल में आकर जरा, दिल में आकर जरा, दिल में आकर जरा तुम अनुराग तो बनो, दिल में आकर के तुम अनुराग तो बनो।
हुँ। जी। जी।
चार पंक्तियां मैं आपको सुनाता हूँ, सुनिएगा कि मैं मेरे सपनों की तुम, मेरे सपनों की तुम राजधानी बनो, मेरे सपनों की तुम राजधानी बनो, जो सुना सब सके वो कहानी बनो, मेरे सपनों की तुम राजधानी बनो, जो सुना सब सके वो कहानी बनो।
जी।
माफ करना तुम्हें आ जाएगा पर, माफ करना तुम्हें आ जाएगा पर, मेरी तर है जरा खानदानी बनो, मेरी तर है जरा खानदानी बनो। और चीड़ वृक्ष का एक वो उफा, उफा, उठाया मैंने देखना कि रूप का आंख से जो मिलन हो गया, रूप का आंख से जो मिलन हो गया, क्या बताऊं तुम्हें अंजुमन हो गया।
हुँ, बिल्कुल।
महफिल है कि रूप का आँख से जो मिलन हो गया, क्या बताऊँ तुम्हें अंजुमन हो गया।
हुँ।
फूल और चीड़ का सामना जो हुआ, फूल और चीड़ का सामना जो हुआ, तब से अपना जहाँ, तब से अपना जहाँ मधुबन हो गया। तब से अपना जहाँ, तब से अपना जहाँ, तब से अपना जहाँ मधुबन हो गया। तब से अपना जहाँ मधुबन हो गया।
बिल्कुल, बहुत शानदार पंक्तियाँ सुनाई है परमेश मनोड़ी ने। तो क्योंकि प्रेम रस के भी कवि हैं तो उस लिहाज की पंक्तियाँ भी उन्होंने सुनाई हैं। इससे पहले सियासत को लेकर के उन्होंने सुनाई, कुछ और सुनाना चाह रहे हैं, बिल्कुल सुनाइए।
सुनिएगा, कोरोना काल में नेपाल से लेकर चीन से लेकर सबका एक मैंने ये उपमाएं की उपमाएं दी हैं, लेकिन कहना मैं कुछ और चाह रहा हूँ, लेकिन विषय कुछ और है।
जी। जी। हम्म। जी।
आप कुछ और समझेंगे, हम कुछ और कहना चाह रहे हैं।
हम्म।
यही कविता का सबसे बड़ा बड़ा गुण है। सुनिएगा कि तेवर तेरा, तेवर तेरा पाकिस्तानी, दिल मेरा हिंदुस्तानी।
वाह।
तेवर तेरा पाकिस्तानी, दिल मेरा हिंदुस्तानी। तू अमेरिका से मगरूर है और तू अमेरिका से मगरूर है और मैं बेचारा जापानी। और बातों बातों में तुमने, बातों बातों में तुमने दुनिया हमको दिखलाई कि बातों बातों में तुमने दुनिया हमको दिखलाई। रे चक्रव्यूह में फंस गया मैं बेचारा नेपाली। रे चक्रव्यूह में फंस गया मैं बेचारा नेपाली। दिल में आकर के जरा तुम अनुराग हो जाओ, दिल में आकर के जरा तुम अनुराग हो जाओ। जोड़े जो सबको यहाँ, जोड़े जो सबको यहाँ, ऐसा प्रयाग हो जाओ। और मिलती जैसे नदियाँ हैं ऐसे मुझ में मिल जाओ, रे मिलती जैसे नदियाँ हैं ऐसे मुझ में मिल जाओ। रे प्यार के संगम का तुम, रे प्यार के संगम का तुम देव प्रयाग हो जाओ रे प्यार के संगम का तुम देव प्रयाग हो जाओ।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। देव प्रयाग तक आपने पहुंचा दिया है, कोरोना से लेकर चुनाव से लेकर और प्रेम रस की भी कुछ कविताएं सुनाई आपने। बहुत बहुत शुक्रिया परमेश आपका। युवा कवि है, काफी अच्छा लिखते हैं, चमोली के दूरस्थ क्षेत्र से हैं और वोटिंग को लेकर के हम आपको अपडेट लगातार दे रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया परमेश आपका। तो वोटिंग।